आज हम उब्देश शिर्शक पर्मेश्वर प्रेम हैं के साथ पर्मेश्वर का वचन साजा करेंगे मुझे आशा है कि सियोन के भाई और भेने पर्मेश्वर की इच्चा पर चलते हुए पर्मेश्वर की वचन से निर्मल और शुद्ध होकर संसार की जोती और नमक बनेंगे प्रतम कुरुंतियो अधे 13 में पर्मेश्वर प्रेम की विशय कहते हैं बालाको का सा मन से हम प्रेम नहीं कर सकते यह इसलिए है क्योंकि बालक हमेशा प्रेम पाना चाता है वह प्रेम देने की स्तिती में नहीं है जब उसे असुविदा जनक मैसूस होता है तो वह अपनी माता का बलिदान चाता है वह अपने पिता का बलिदान भी चाता है वह इसे विबिन तरीकों से व्यक्त करता है, जैसे रोना, चुड़ चुड़ाना या खफा होना, जिसका अर्थ है मुझे असुविदा हो रही है, मुझे सांतवना दीजिए. परमेश्वर ने कहा, अब तुम सयाना हो गए हो, अपना बच्पना छोड़ दो. आई हम प्रतम कुरुंतियों अधे 13 आयात एक देखे, यदि मैं मनुष्यों और स्वर्दुतों की बोलिया बोलू, और प्रेम न रखू, तो मैं ठंटनाता हुआ पीतल, और जनजनाती हुई जान्जू, और यदि मैं भविश्वनी कर सकू, और सब भेदो, और सब प्रकार क ग्यान को समझू, और मुझे यहां तक पुरा विश्वास हो कि मैं पाहडों को हटा दू, परंतु प्रेम न रखू, तो मैं कुछ भी नहीं। बताया गया है, कि यदि प्रेम मूल बातों पर आधारित नहीं है, तो सब कुछ वेर्थ होगा। आया माया 3 देखे, यदि मैं अपनी संपूर्ण संपत्ति कंगालों को खिला दू, या अपने देह जलाने के लिए दे दू, और प्रेम न रखू, तो मुझे कुछ भी लाब नहीं। प्रेम धिरजवन्थ है, और कृपालू है। प्रेम ढहा नहीं करता, प्रेम अपनी बढ़ाई नहीं करता, और फुल सब बातों की प्रतिती करता है, सब बातों की आशा रखता है, सब बातों में धीरज धरता है। आए हम आयत 11 में प्रेम की बारे में और देखे। लेकिन केवल सोचता है, मेरे लिए यह कर दीजिये। बालक यह भी नहीं सोचता कि उसके माता पिता खिलोने खरिद सकते है या नहीं। और चिड़चिड़ाते हुए मांग भी करता है। मुझे खिलोना चाहिए। आपको मेरे लिए यह भी खरिदना होगा। इसलिए यहा कहां गया है कि जब मैं बालक था तो मैं बालकों के समान बोलता था, बालकों का सा मन था, बालकों किसी समझ थी। परन्तु जब सियाना हो गया तो बालकों की बाते छोड़ दी। यह भी कहां गया है कि जिस प्रेम की शिक्षा परमिश्वर हमें दे रहे है, वह आत्मा का फल है। परमिश्वर कहते है कि यह पवितर आत्मा का फल है जो उनमें वास करता है। आए हम इसके विशे में गलातियों अध्या पाच देखे। अध्या पाच आयत 22 पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांती, धीरज, कुरूपा, भलाई विश्वास, नमरता और सैयम है। यह सब पवितर आत्मा का फल है जो किसी व्यक्ति में वास करता है। इनमें से सबसे बड़ा प्रेम है। आईए हम कुलुश्यो अध्यतीन में एक और आयत देखे। मुझे आशा है कि हम काम पर, स्कूल में, समाज में, या कही भी हो, पिता और माता का प्रेम साजा कर सकेंगे। अध्यतीन आयत बारा देखेंगे। और यदि किसी को किसी पर दोश देने का कोई कारण हो, तो एक दूसरे की सहलो और एक दूसरे के अपरात्शमा करो जैसे प्रभू ने तुमारे अपरात्शमा किये, वैसे ही तुम भी करो। इन सब के उपर प्रेम को जो क्या है, सिदता का कटी बंद है, बांध लो। प्रेम एकता का कटी बंद है। इन सब के उपर प्रेम सिदता का कटी बंद है, जिससे सब एक हो जाते है, और यह वह है जो परमीशर सबसे अधिक चाहते है। यह बजन सहिता की पुस्तक में लिखा गया है, देखो, यह क्या ही भली और मनोहर बात है कि भाई लोग आपस में मिले रहे, क्या ऐसे अभिलिक नहीं है, जो भाईयों की एकता को मनोहर मानते और सराना करते है, इसलिए पिता और माता आज हम से कह रहे है, परमेश्वर स्वयम प्रेम है, इसलिए तुम्हारे आसपास की सवी चीजों को प्रेम के रुष्टि कोन से देखो, हमें चाहिए कि हम अपने आसपास के बहुत से लोगों के साथ प्रेम बाटे, वह प्रेम जो हम केवल पाने की चाहा रखते है, वह प्रेम नहीं है, जो परमेश्वर चाते है हम में हो, इस मामले के बारे में निच्चित रूप से हमारे कई ऐसे हिस्से है, जिने निर्मल कराने की आवशक्ता है, मुझे आशा है कि हम सब पहले से बहतर बन सकते है और आज बीते कल की तुल्ला में बहतर बनेंगे और आज की तुल्ला में कल और बहतर बनेंगे ताकि हम सब ऐसे विनित और सिद्ध स्वर्गे लोग बन सके जो पिता और माता चाहते है आपका बहुत बहुत धन्यवाद